Hello dear learners, PG is here and welcome you in Manish Academy. कैसे हैं आप सब? होप सो कि एकदम अल्टीमेट होंगे। As you all know that I have completed your unit one, two, three and from four from their hand written notes. ठीक है, चारों यूनिट हमने आपकी हैंड रिटन नोट्स थे विज्ञान की एक बार करने जो है क्या कर दिए भैया, कंप्लीट कर दिए। कंप्लीट करने के बाद में हमने आपको इन्हीं चार यूनिट्स के एमसीक्यूज भी रिवाइज कराए। हालांकि एमसीक्यूज तो मैं सारे ही चैप्टर्स के करवा चुकी हूँ, लेकिन एक बार कल मैंने रिवाइज करवा दिया था। तो उसी श्रृंखला में हम आपका क्या करेंगे भैया, अति लघु अति लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर करेंगे जो आपके यूनिट वन, टू, थ्री, फोर से संबंधित होंगे और चारों को एक ही दिन में आज ही के इस वीडियो में करने का प्रयास करेंगे। और मान लो इन केस अगर ये रह जाता है, क्या रह जाता है भैया कि ये सिलेबस आपका कुछ अधूरा भी रह जाता है, तो there is no need to take tension, मैं इसको कल करवा दूंगी। ये एक आपका रिवीजन पर्पस के लिए है। आप ये देखिए कि जितना आपने हमसे पढ़ा यूनिट में, चारों में, अभी हाल ही के चारों पाँच दिन पहले ही, तो उनमें से आपको कितनी चीजें आ रही हैं समझ, आपको ये समझना है, ये जानने का प्रयास करना है। ठीक है, बोलिए आ रही है बात समझ? अगर आ रही है तो it's well and good. तो आपका पहला क्वेश्चन क्या है आज का, आपका पहला क्वेश्चन क्या है देखो भाई, तो पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, सूर्य की पृथ्वी से दूरी कितनी है? तो कितनी है भैया, चौदह दशमलव नौ छह करोड़ किलोमीटर। जब भी आप अपना आंसर लिखिएगा तो चौदह दशमलव नौ छह करोड़ को क्या करोगे आप, हाईलाइट कर दोगे। क्या कर दोगे, हाईलाइट कर देना। ठीक है, सौर मंडल का, अब मैम हाईलाइट कैसे करेंगे, हमने जैसे मान लो नीले पेन से आंसर लिख रहे हो, ठीक, तो यहाँ पर ब्लैक पेन चला देना हल्का सा इसके नीचे, तो या फिर आप क्या करना इस चीज को कॉमा के अंदर लिख देना, तो ये आपका क्या हो जाएगा, हाईलाइट हो जाएगा। हाईलाइट का मतलब ये नहीं है कि वहां तुम लाल रंग का हाईलाइटर वाईलाइटर लगा दो जाके, नहीं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह तो बृहस्पति है। ठीक है, अब जरा सब लोग ये भी बता दो एक बार कि बृहस्पति ग्रह के कितने उपग्रह हैं, बृहस्पति ग्रह के कितने उपग्रह हैं, ये हमने आपको करवाया था। एक बार फटाफट से बताइए कि क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, बृहस्पति ग्रह के कितने उपग्रह होंगे। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका कि सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है। हमने आपको क्या समझाया था, आ, एक बार फिर से देख लो। हमने आपसे कहा था कि भैया ये होता है आपका सन, सन में सबसे पहला होता है आपका बुध, फिर एक दिन छोड़ के बृहस्पति छोड़ दोगे तो क्या आ जाएगा शुक्र, फिर एक दिन छोड़ के शनिचर, शनिवार को छोड़ दोगे तो क्या आ जाएगा इतवार, इतवार की छुट्टी कहाँ होती है पृथ्वी पर। ठीक है, उसके बाद में रविवार को छोड़ दोगे तो क्या आ जाएगा भैया, इतवार के बाद में सोमवार को छोड़ दोगे तो क्या आ जाएगा मंगल, मंगल के बाद में बुध को छोड़ दोगे तो क्या आ जाएगा बृहस्पति, बृहस्पति के बाद में शुक्र को छोड़ दोगे तो क्या आ जाएगा शनि, शनि के बाद में आपका भैया क्या जाता है अरुण और वरुण। ऐसे करके आपको हमने पूरी सीरीज सिखाई थी, सिखाई थी ना।
ठीक है, तो इस तरीके से हमने आपको सिखाया था और हमने आपको बहुत सारी चीज़ें भी बताई थी। होप्स हो कि आपको ये सब कुछ याद होगा। तो सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह आपका कौन सा है? बुध ग्रह। यहाँ पर भी आप इसको हाईलाइट करके लिखिएगा, ठीक है। पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी का उपग्रह आपका क्या है भैया? चंद्रमा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। एक बार फटाफट से सेशन को शेयर कर दीजिए जिन्होंने नहीं किया, एक बार फटाफट से सेशन को आप लोग लाइक भी कर दीजिए, है ना। अगर आप लोग सीटेट से संबंधित वीडियोस भी चाहते हैं तो उसके लिए कमेंट सेक्शन में बताइए, उस टॉपिक पर मैं आपको वीडियो बना दिया करूंगी, ताकि आपको सीटेट के पेपर को भी देने में किसी प्रकार की दिक्कत का सामना ना करना पड़े। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपका क्या पूछ रहा है? आकाश गंगा किसे कहते हैं? क्या किसे कहते हैं भैया? आकाश गंगा। तो आकाश गंगा जो है वो आपके असंख्य तारों का एक विशाल पुंज होता है जिसमें अधिकांश तारे आंखों द्वारा दिखाई नहीं देते हैं। यूनानी भाषा में इसे हम क्या कहते हैं? गैलेक्सी कहते हैं। गैलेक्सी किस भाषा में कहा जाता है आकाश गंगा को? क्वेश्चन मान लो ऐसे पूछ दिया गया ऑप्शनल में कि यून गैलेक्सी को किस भाषा में आकाश गंगा कहते हैं, तो आप बताएंगे ऑप्शन है यूनानी, ऑप्शन बी अंग्रेजी, option C French, option C Danish. तो आप क्या बताएंगे भैया? यूनानी भाषा में। सौर मंडल में ग्रहों के नाम बताओ। तो ये आपका फर्ज है कि ग्रहों के नाम जो है वो आप सीरियल में लिखो। कैसे लिखोगे? बुध, फिर एक दिन छोड़ के बृहस्पति, छोड़ के शुक्र, फिर एक दिन छोड़ दो शनिवार, छोड़ के इतवार की छुट्टी कहाँ होती है? पृथ्वी पे, फिर एक दिन छोड़ दो सोमवार, छोड़ के मंगल, फिर बुध छोड़ के क्या आ जाएगा? बृहस्पति, और शुक्र छोड़ के क्या आ जाएगा? शनि, अरुण और वरुण। इस तरीके से आपको ये क्या हो जाएंगे? सौर मंडल के ग्रहों के नाम हो जाएंगे। तारामंडल क्या है? तो देखो आकाश में कुछ तारे सुंदर आकृतियों के रूप में व्यवस्थित होते हैं। इन आकृतियों को हम क्या कहते हैं? तारामंडल कहते हैं। आकाश गंगा के तारामंडलों के नाम बताओ। तो आकाश गंगा में तारामंडलों के कितने नाम है भैया? वृश्चिक, ओरियन, सप्तऋषि और कृतिका। ये हमने आपको उस सप्तऋषि का फिगर भी दिखाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका छाया क्या है? हमने आपको छाया बताया भी था और हमने आपको ये भी बात तक बताया था कि यहाँ पर जैसे मैं खड़ी हूँ, यहाँ से आपका क्या है भैया सन छाया भी बताया था और हमने आपको उपछाया भी बताया था। हमने जब अभी आपको हाल ही में नोट्स से पढ़ाया है तो हमने आपको छाया उपछाया दोनों के विषय में पढ़ाया था। अगर आपको याद है तो it's well and good, नहीं याद है तो एक बार आप लोग उन वीडियोस को फिर से देख लो, नोट्स वाले वीडियोस को। और उसका नोट्स का मैंने जो पीडीएफ है वो आपका M A N I S H A C A D E M Y Telegram channel पे ऑलरेडी भेज दिया है, तो आप वहाँ से उस चीज़ को भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, रिविजन के तौर पे जाइएगा और देखिएगा कि छाया क्या है और उपछाया क्या है। तो आइए समझते हैं छाया क्या है। जब किसी अपारदर्शी वस्तु, अपारदर्शी वस्तु का मतलब होता है कि जिसके आर पार प्रकाश ना जा पाए, जिसके आर पार प्रकाश ना जा पाए। तो जब किसी अपारदर्शी वस्तु को प्रकाश जाने वाले मार्ग में रख दिया जाता है तो वस्तु प्रकार को, वस्तु क्या करती है भैया? प्रकाश को आर पार से रोक देती है, जिससे वस्तु के दूसरे ओर प्रकाशहीन क्षेत्र बन जाता है। इस प्रकाशहीन क्षेत्र को हम क्या कहते हैं?
वस्तु की छाया कहते हैं। सूर्य ग्रहण किसे कहते हैं? सूर्य ग्रहण का फिगर, चंद्र ग्रहण का फिगर, सोलर इक्लिप्स और ल्यूनर इक्लिप्स। तो सोलर इक्लिप्स पूछा गया है यहाँ पर आपसे, सूर्य ग्रहण। सबसे पहली कंडीशन ही यही थी कि सूर्य ग्रहण जो होता है वो आपका कौन से दिन होता है भैया? तो अमावस्या के दिन होता है। जब सूर्य और पृथ्वी के मध्य में क्या आ जाए, जब सन और अर्थ के बीच में क्या आ जाए, मून आ जाता है, तब आपका क्या होता है भैया? जब सन और अर्थ के बीच में मून आ जाता है तब आपका होता है सूर्य ग्रहण। क्या होता है? सूर्य ग्रहण होता है। और चंद्रमा की छाया पर, चंद्रमा की छाया पृथ्वी पर पड़ने लगती है। इस स्थिति को हम क्या कहते हैं? सूर्य ग्रहण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन में पूछा गया कि चंद्र ग्रहण कब पड़ता है? कब, जैसे सूर्य ग्रहण अगर पूछा जाए कब पड़ता है तो आप कहेंगे अमावस्या के दिन। अगर ऐसे पूछ लिया जाए कि चंद्र ग्रहण कब पड़ता है तो आप बताएंगे पूर्णिमा के दिन पड़ता है। चंद्र ग्रहण कब पड़ता है? पूर्णिमा के दिन पड़ता है। जब सूर्य एवं चंद्रमा के मध्य क्या आ जाती है? पृथ्वी आ जाती है, तो चंद्र ग्रहण आपका पड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, फसल किसे कहते हैं? तो समझिए भैया, एक विस्तृत क्षेत्र पर उगाए गए एक ही जाति के पौधों के समूह को हम क्या कहते हैं? फसल कहते हैं। फसल आपकी होती कितने प्रकार की है? तो फसल आपकी तीन प्रकार की होती है। एक तो होती है आपकी खरीफ की फसल, एक होती है आपकी रबी की फसल और एक होती है आपकी जायद की फसल, है ना। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये सब आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न है जो आपसे प्रीवियस ईयर में भी पूछे गए हैं, तो इसलिए क्वेश्चंस को थोड़ा सा दिमाग से ध्यान लगा करके करिएगा। उसके बाद में सिंचाई की प्रमुख विधियां कौन सी हैं ये पूछा गया है। तो प्रवाह विधि, कूड़ विधि, बाढ़ विधि, क्यारी विधि, वलय विधि और ड्रिप विधि, ये आपकी सिंचाई की प्रमुख विधियां। हमने आपको ड्रिप विधि भी बहुत अच्छे से बताई थी, फिगर के साथ में बताई थी, ऐसे ऐसे यहाँ पर सब भैया आपको बहुत अच्छे से सब कुछ कराया है हमने, वो नोट्स जरूर रिवाइज कर लेना। देख रहे हो क्वेश्चन सब वहीं से बन रहा है, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है हमको लगता है अभी तक जो, जो मैंने आपको पढ़ाया ना हो। कृषि के प्रमुख यंत्रों के नाम बताओ, हल, पटेला, बखर, रेक, फावड़ा, tractor, harrow, cultivator, dibbler. Even cultivator, dibbler, इन सबका तो फिगर भी दिखाया है मैंने, ठीक है। और सबका काम भी पता है ना आपको, पटेला को जैसे जमीन को समतल करने में, है ना, मट्टी को निकालने में, है ना, ट्रैक्टर, बहुत सारी काम, बहुत हर एक जो भी आपका यंत्र होता है कृषि से संबंधित, इनका जो भी कार्य था वो भी हमने आपको कराया था। मृदा अपरदन क्या है? मृदा के एक स्थान से दूसरे स्थान पर हट जाने को हम क्या कहते हैं? मृदा अपरदन कहते हैं। क्या कहते हैं? मृदा अपरदन कहा जाता है। बीज बोने की प्रमुख तथा प्राचीन विधि कौन सी है? तो हाथ से छिटकौआ विधि जो होती है वो आपकी बीज बोने की सबसे प्रमुख तथा प्राचीन विधि है। कौन सी? छिटकौआ विधि। तो अब ये आपसे एमसीक्यू में भी पूछ लिया जा सकता है, हो सकता है वहां पर आपको चार ऑप्शन दे दे, उनमें से एक ऑप्शन आपको छिटकौआ विधि भी मिले। तो बीज बोने की प्रमुख तथा प्राचीन विधि आपकी कौन सी भैया? हाथ से छिटकौआ विधि। कार्य किस प्रकार की राशि है? तो कार्य आपकी एक अदिश प्रकार की राशि है। कैसी एक राशि है? वर्क जो है आपका डब्लू बराबर हमने आपको क्या पढ़ाया था भैया? डब्लू का फॉर्मूला, कार्य का फॉर्मूला हमने आपको पढ़ाया था एफ डी कॉस थीटा, जहां पर एफ का मतलब होता था बल, डी का मतलब होता था विस्थापन और कॉस थीटा मतलब वो जो वस्तु जितने कोण पर विस्थापित की जा रही है। बताया था ना हमने आपको कब कार्य शून्य माना जाएगा। जैसे कुली जो है वो सारे अपने बोझ सर पे उठा करके जा रहा होता है तो उस समय में उसका कार्य क्या माना जाता है? सूर्य कितना माना जाता है? शून्य माना जाता है, ठीक है। ओके, कार्य किस प्रकार की राशि है आपकी? तो अदिश राशि है। और उसके बाद में माकासा का मतलब होता है मीटर किलोग्राम सेकंड। यहाँ पर मीटर किलोग्राम सेकंड पद्धति में कार्य का मात्रक पूछा गया है, तो कार्य का मतलब हो जाएगा आपका जूल। नेक्स्ट, बल किसे कहा जाता है? देख लीजिए, what is force. तो किसी पदार्थ को करने में जिस ऊर्जा का, किसी पदार्थ को यहाँ पर लिख दीजिएगा विस्थापित करने में, है ना, किसी पदार्थ को करने में जिस ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है उस बल है, उसे हम बल कहते हैं। यहाँ पर विस्थापित करने में लिख दीजिएगा ना, किसी पदार्थ को विस्थापित करने में, या फिर आप ये भी बोल सकते हो पुश और pull is called force, English medium वाले, पुश और पुल is called force, ठीक है, ये भी लिख सकते हो। उसके बाद में क्या है क्वेश्चन, परिवहन के साधन मुख्य रूप से किस पर निर्भर करते हैं? तो परिवहन के साधन आपके पेट्रोलियम उत्पादों पर निर्भर होते हैं। विद्युत ऊर्जा का उपयोग कहाँ होता है? तो विद्युत ऊर्जा का उपयोग पंखा, मशीन, फ्रिज, टीवी, कूलर, इन सबको चलाने में उपयोग किया जाता है। बायोगैस से क्या आशय है? बायोगैस का मतलब क्या होता है? तो बायोगैस आपका प्लांट से उत्पन्न गैस बायोगैस बनाती है। अच्छा, एक बार देख लीजिए आपका चौबीसवां नंबर क्वेश्चन, ऊर्जा के सीमित स्रोत। देखो ये बहुत मतलब कह सकते हैं हम उम्दा क्वेश्चन है, one of the ultimate question है, जिसको आपसे इवन कंपटीशन एग्जाम में भी पूछ सकते हैं। तो ये तो आपको पता ही होना चाहिए कि सीमित स्रोत क्या होता है या असीमित स्रोत क्या होता है या नवीकरणीय ऊर्जा क्या होता है या अनवीकरणीय क्या होता है। तो अगर अनवीकरणीय की बात हम अगर करें तो ऊर्जा के ऐसे स्रोत जिनको हम पुनः प्राप्त नहीं कर सकते हैं, जैसे आपका पत्थर का कोयला हो गया, पेट्रोलियम उत्पाद हो गए, ये आपके क्या है, सीमित स्रोत है। सीमित स्रोत का मतलब अनवीकरणीय स्रोत है। और वहीं यदि मैं नवीकरणीय स्रोत की अगर बात करूं तो एक दो एग्जाम्पल तो बेटा जरा नवीकरणीय के भी बताया था हमने, जैसे जैसे आपका जैसे आपका सूर्य, सूर्य क्या है आपका नवीकरणीय स्रोत है, है ना। क्यों? क्योंकि इससे तो ये तो क्या है, असीमित है, इससे हम तो असीमित ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, आसवन विधि का उपयोग किस कार्य के लिए किया जाता है? तो पेट्रोलियम से मिट्टी का तेल, पेट्रोल, डीजल आदि को निर्मित करने में आसवन विधि का उपयोग किया जाता है या इस विधि को अपनाया जाता है। ठीक है, तो यहाँ से आप अपने 25 क्वेश्चंस कर चुके हैं। क्या आपको ऐसा फील हुआ कि ऐसा कोई क्वेश्चन जो आपको पढ़ाया ना गया हो अभी तक इस चैनल पर मेरे द्वारा? बताइए, सच बताइएगा। और कमेंट सेक्शन में कमेंट करना नहीं भूलिएगा। टेलीग्राम चैनल पीजी पॉइंट से जुड़ सकते हैं। उसके बाद में आपके सामने एक नंबर है चौरानबे ग्यारह लिखिएगा भाई, उस नंबर का स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं, चौरानबे ग्यारह छियानबे इक्यानबे बीस। यदि आपको डीएलएड से संबंधित कोई जानकारी चाहिए या आपको डीएलएड के नोट्स चाहिए सभी सेमेस्टर के, तो आप हमें इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, चौरानबे ग्यारह छियानबे इक्यानबे बीस। कृपया कॉल ना करें, व्हाट्सएप मैसेज ही करें। उसके बाद में जीव जीवाश्म ईंधन किसे कहते हैं, तो समझिएगा। जीवाश्म ईंधन जो होता है वो आपका कोयला तथा पेट्रोलियम को जीवाश्म ईंधन कहते हैं। जो आपके डीजल पेट्रोल होते हैं ना, इन्हीं को हम क्या कहते हैं, जीवाश्म ईंधन कहते हैं। ऊर्जा के असीमित स्रोत, अभी ऊपर आप सीमित पढ़ करके आए हो, लिमिटेड पढ़ करके आए हो, अनवीकरणीय पढ़ करके आए हो। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे, नवीकरणीय। क्या पढ़ेंगे, नवीकरणीय या असीमित स्रोत कौन से होते हैं? तो वायु, जल, बायोगैस एवं सूर्य पुनः प्राप्त होने वाले ऊर्जा के सीम क्या है भैया, असीमित स्रोत हैं। चाहे आपका वायु हो, चाहे आपका जल हो, चाहे आपका बायोगैस एवं सूर्य, ये सब आपके ऐसी चीजें हैं जिनसे हम दोबारा से भी एनर्जी ले सकते हैं और ये आपके असीमित स्रोत हैं। ठीक है, रुधिर को ऊर्जा कहाँ से प्राप्त होती है? जो आपका ब्लड होता है उसको एनर्जी कहाँ से प्राप्त होती है? तो रुधिर को ऊर्जा भोजन से प्राप्त होती है। कहाँ से प्राप्त होती है? भोजन से प्राप्त होती है। जीवन के अस्तित्व को बनाए रखने में कौन से साधन आवश्यक है? तो जो भोजन, कपड़ा और मकान, यातायात, शिक्षा एवं मनोरंजन के साधन अति आवश्यक है। वैकल्पिक ऊर्जा के कौन कौन से स्रोत हैं? तो सौर ऊर्जा, गतिमान वायु, जल, समुद्र, ज्वार भाटा, जैव मात्रा यानी कि जो बायोमास है, ये सब आपकी वैकल्पिक ऊर्जा के क्या है, समान है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। सोलर कुकर से क्या तात्पर्य है, इसका कहाँ उपयोग होता है? तो सौर ऊर्जा को ऊष्मा के रूप में एकत्रित करके इसको सोलर कुकर के द्वारा भोजन पकाने में प्रयोग किया जाता है। कैसे काम करता है हमने आपको ये समझाया है। इसके ऊपर एक कांच की प्लेट लगी होती है जिससे क्या होता है, सूर्य की रोशनी जो होती है वो रिफ्लेक्ट होती है। ये सब कंसेप्ट समझाया हुआ है। तो it's my humble request from you all कि I have update my playlist, so you can go and and watch all that videos which you did not watch, है ना। ओके, नेक्स्ट, सौर सेल या सोलर सेल किसे कहते हैं भैया? सूर्य की प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होने की उक्ति को सौर सेल कहा जाता है। अधिक संख्या में विद्युत धारा प्राप्त करने हेतु अधिक संख्या में सोलर सेलों को जोड़ा जाता है, जिसे हम सोलर पैनल भी कहते हैं। हैंडपंप किस उत्तोलक का उदाहरण है? कल हमने आपको बताया था, कल हमने डब्ल्यू एफ ई बताया था, उसके बाद में हमने आपको क्या बताया था, एफ डब्ल्यू ई बताया था। उसके बाद में हमने कहा था ये बात फ्यू बच्चों को ही समझ में आई, यानी कि कुछ बच्चों को ही समझ में आई। डब्ल्यू मतलब ये आपका प्रथम श्रेणी का उत्तोलक था, ये आपका द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक था और ये आपका तृतीय श्रेणी का उत्तोलक था। हमने इस तरीके से आपको कुछ कल बातें बताई थी। तो प्रथम आप पूछा गया था कि हैंडपंप किस उत्तोलक का उदाहरण है, तो प्रथम का, प्रथम, द्वितीय, तृतीय उत्तोलक का एक एक उदाहरण बताओ। तो भैया प्रथम श्रेणी का उत्तोलक हैंडपंप, द्वितीय का आपका पहिए वाली ट्राली या घिरनी जिसको आप कहते थे, तृतीय उत्तोलक में आप चिमटा लिख सकते हो। ठीक, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है आपका, झुके तल की सहायता से आप किस प्रकार का कार्य आसानी से कर सकते हैं? झुका हुआ तल जिसे आप आनंद तल भी कहते थे, है ना, जैसे जीना, तो झुके हुए तल की सहायता से हम भारी ट्रक भार को ट्रक में आसानी से चढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 36 देखिए, कोशिका किसे कहते हैं? What is cell? तो मानव शरीर जिन असंख्य छोटी छोटी इकाइयों से मिलकर के बना है या बनता है, उन इकाइयों को हम क्या कहते हैं? कोशिका कहते हैं। केंद्रक क्या है आपका? केंद्रक किसे कहते हैं? न्यूक्लियस किसे कहते हैं? तो केंद्रक कोशिका का सबसे महत्वपूर्ण अंग है। यह कोशिका के बीच में स्थित होता है और कोशिका रस का ही सघन पिंड या अधिक गहरे रंग का होता है, अतः इसको कोशिका में आसानी से पहचाना जा सकता है। केंद्रक ही आपका क्या है भैया? केंद्रक ही कोशिका का जीवन है। केंद्रक ही क्या है? कोशिका का जीवन है। ठीक, नेक्स्ट है आपका केंद्रक जीव द्रव्य क्या होता है? केंद्रक के अंदर के गाढ़े तरल एवं चिपचिपे पदार्थ को केंद्रक जीव द्रव्य कहते हैं। क्या कहते हैं? केंद्रक जीव द्रव्य कहते हैं। कोशिका के प्रमुख तीन अंग लिखो। तो जो आपके कोशिका होती है, जो आपकी सेल होती है, इसके जो मेनली थ्री पार्ट्स होते हैं, जो मुख्यतः तीन भाग होते हैं, वो आपके कौन से होते हैं? या मुख्यतः हम क्या कह सकते हैं, तीन अंग जो होते हैं वो कौन कौन से होते हैं? तो एक तो होती है आपकी कोशिका भित्ति, यानी कि जिसे आप अंग्रेजी में क्या कहेंगे भैया? सेल वॉल कहेंगे। क्या कहेंगे? Cell wall. उसके बाद में होता है कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य, और उसके बाद में होता है आपका केंद्रक। ये तीन आपके क्या है? अंग हैं। क्या है? अंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन समझिएगा, question number four, question number forty देखिएगा। ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? ऊतक निम्न प्रकार के भैया कौन कौन से? एक तो आपका उपकला ऊतक, संयोजी ऊतक, संवहन ऊतक, पेशीय ऊतक और तंत्रिका ऊतक। ये आपका अब आगे वाले चैप्टर से संबंधित क्वेश्चन है, बायोलॉजी से संबंधित क्वेश्चन है। इनका अगर आप रिवीजन करना चाहिएगा तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा। जीवन की आधारभूत क्रियाएं क्या है? पोषण, श्वसन, उत्सर्जन, परिसंचरण, नियंत्रण तथा समन्वय, वृद्धि और प्रजनन, ये सब क्या है? जीवन की एक बेसिक ये एक्टिविटीज है, यानी कि आधारभूत क्रियाएं हैं। जीवधारियों में प्रजनन की कौन कौन सी विधियां होती हैं? और जीवधारियों की प्रजनन की विधियों को तीन भागों में विभक्त कर सकते हैं, वर्धी प्रजनन, अलैंगिक प्रजनन और लैंगिक प्रजनन। नेक्स्ट है आपका सोलर पैनल का प्रयोग विशेष रूप से कहाँ किया जाता है? सोलर पैनल का प्रयोग विशेष रूप से आपका दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्र, कहाँ भैया? दूरस्थ ग्रामीण क्षेत्र जहाँ विद्युत उपलब्ध नहीं है, वहां पर रोशनी के रूप में रेडियो, टीवी तथा जलपंप चलाने के लिए हम लोग सोलर पैनल का उपयोग विशेष रूप से करते हैं। ठीक है, पवन ऊर्जा क्या है? तो वायु के गतिशील होने से उत्पन्न होने वाली ऊर्जा को हम लोग क्या कहते हैं? गतिज ऊर्जा को हम लोग उत्पन्न जो होती है उसको कहते हैं पवन ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल में ऊर्जा, जल ऊर्जा में कौन सी ऊर्जा होती है? तो बहते हुए जल में आपकी गतिज ऊर्जा होती है, समझिएगा, बहते हुए जल में गतिज ऊर्जा होती है और इस गतिज ऊर्जा को जल विद्युत संयंत्र द्वारा विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। इस प्रकार बहता हुआ जल क्या है? ऊर्जा का आपका एक स्रोत है, एक सोर्स है एनर्जी का। ज्वार भाटा ऊर्जा के किस प्रकार के स्रोत है?
तो ज्वारीय लहरों तरंगों में अपार गतिज ऊर्जा होती है। इस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है। इस प्रकार ज्वार भाटा ऊर्जा का क्या है भैया? नवीकरणीय स्रोत है। भारत में ज्वारीय जल से विद्युत जल की क्या होती है? तैयारी की जाती है और इस पर नवीन खोज तथा शोध के प्रयास भी किए जा रहे हैं ताकि कुछ अल्टीमेट नया सा हो सके। ऊर्जा संरक्षण का नियम बताइए। Law of conservation of energy. Yesterday I think so I have already taught you what is conservation of energy, है ना। तो सबसे पहला तो इसका ऊर्जा संरक्षण नियम का यही था, energy can not be made, can not be destroyed. ना तो हम ऊर्जा को बना सकते हैं ना ही उसको नष्ट कर सकते हैं। तो और हम लोग उसका क्या कर सकते हैं, सिर्फ रूपांतरण कर सकते हैं। यानी कि energy can not be made, can not be made, can not be destroyed, but it can be transformed. यानी कि ना तो बना सकते हैं ऊर्जा को, ना ही नष्ट कर सकते हैं, अपितु उसको हम क्या कर सकते हैं, परिवर्तित कर सकते हैं। एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में हम लोग उसको क्या कर सकते हैं, परिवर्तित कर सकते हैं। ठीक, फिर देखो ऊर्जा के संरक्षण के नियम अनुसार ऊर्जा का विनाश नहीं होता, केवल एक प्रकार की ऊर्जा का दूसरे प्रकार की ऊर्जा में परिवर्तन होता है। ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है और ना ही नष्ट। तो हम कह सकते हैं ब्रह्मांड की जो संपूर्ण ऊर्जा है वो सदैव क्या रहती है, नियत रहती है। सदैव क्या रहती है, नहीं नियत रहती है, यानी कि कांस्टेंट रहती है। सरल मशीनें किसे कहते हैं, तो ऐसे साधन जो कार्य में सरलता, सुविधा एवं तेजी से कार्य करने में सहायक होते हैं, उन्हें हम क्या कह सकते हैं, सरलता। यानी कि जो मानव जीवन के कार्य को क्या बना दे, आसान बना दे, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं सरल मशीन। क्या कहते हैं, सरल मशीन। अब यहाँ पर आप सरल मशीन के कुछ उदाहरण भी लिख सकते थे, जैसे आपने कल पढ़ा था हमारे साथ में पेज, क्या पढ़ा था बताइए सरल मशीन के उदाहरण के अंतर्गत, बताइए, लिखिए कमेंट सेक्शन में। ओके, 49 नंबर क्वेश्चन, सरल मशीन का एक उदाहरण आपका चाबी भी है भाई। अब चाबी छोड़ के लिखो, ये नहीं कि सब लोग चाबी ही लिख रहे हो। सरल मशीन के प्रकार बताओ। सरल मशीन के प्रकार आपके उत्तोलक, पेच, घिरनी, झुका हुआ तल और पहिया और धुरी, ये सब चीजें आपके क्या हैं, ये सब चीजें आपके सरल मशीन के प्रकार हैं। यानी कि आप यहाँ से कितने क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं, 50 क्वेश्चन अपने कंप्लीट कर चुके हैं। एक बार फटाफट से सेशन को लाइक कर दीजिएगा, जोरदार तरीके से शेयर कर दीजिएगा, एकदम स्पीड के साथ में आपकी अल्टीमेट रिवीजन क्लास हो रही है। क्वेश्चन नंबर 51 आपका पूछा गया, घिरनी क्या है, तो घिरनी एक सरल मशीन है, ये चल एवं अचल दोनों तरह व्यवस्थित हो सकती है। उत्तोलक आपके तीन प्रकार के होते हैं, प्रथम, द्वितीय और तृतीय श्रेणी का उत्तोलक। विटामिन कितने प्रकारों में बांटा गया, तो यहाँ पर आप लिखेंगे पहली बात तो वाटर सोल्यूबल विटामिन और फैट सोल्यूबल विटामिन, उसके बाद में आप डिफाइन करेंगे। हालांकि ऐसे तो इन्होंने यहाँ पर लिख दिया है कि vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin B, vitamin D, vitamin K, लेकिन नहीं, आपको विटामिन जो भी लिखने हैं वो आप देखो, विटामिन जो भी आपको लिखने हैं वो आप क्या करेंगे, वो सब कुछ आप पहले आप वाटर सोल्यूबल विटामिन्स लिखेंगे, उसके बाद में आप फैट सोल्यूबल विटामिन्स लिखेंगे, यानी कि जल में घुलनशील विटामिन्स और उसके बाद में वसा में घुलनशील विटामिन्स, तब आप ये चीज़ लिखेंगे, ठीक है। किसी एक ऐसे भोज्य पदार्थ का नाम बताओ जो मात्र जंतुओं से प्राप्त हो, तो वो हो जाएगा आपका दुग्ध, यानी कि दूध। शरीर वर्धक भोजन किसे कहते हैं? तो प्रोटीन युक्त जो भी भोजन होता है, है ना, उसको हम लोग क्या कहते हैं? शरीर वर्धक भोजन कहते हैं। मनुष्य को प्रतिदिन अपने भोजन में कितने लीटर पानी की आवश्यकता होती है? तो डेढ़ से दो लीटर प्रतिदिन। कुपोषण किसे कहते हैं? तो भैया अपर्याप्त भोजन अपर्याप्त पोषण कर का कारण बन जाता है। इसी स्थिति में क्या होता है, इससे ही हमको उत्पन्न स्थिति का कुपोषण कहा जा कहना पड़ता है, या इसको हम कहते हैं। घेंगा नमक रोग किस पौष्टिक तत्व की कमी से होता है? तो घेंगा नामक रोग जो होता है वो आपका आयोडीन की कमी से होता है। उसके बाद में भोजन के परिरक्षण यानी कि प्रिजर्वेशन के लिए कौन कौन सी विधियाँ अपनानी चाहिए? तो आपके पास कुछ विधि हैं जिनकी वजह से आप क्या कर सकते हैं, फूड का प्रिजर्व कर सकते हैं ना, फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं या परिरक्षित कर सकते हैं। जैसे अंतराल से उबालना और ठंडा करना, सुखाना, अच्छा सा अचार तैयार करना, डिब्बा न बंद करके रखना, चीज़ों को ठंडा करके रखना रसायन द्वारा, इन सब चीज़ों से हम क्या कर सकते हैं, भोजन को संरक्षित कर सकते हैं। आप देख भी पाते होंगे भैया अचार आया अब रखा जाता है तो रसायन उसमें क्या C S three C O H मिला देते हैं ना, एसिटिक एसिड, तो क्या होता है वो संरक्षित हो जाता है ना। बस वही बात बताई गई है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी है आपका, कुछ प्रमुख संक्रामक रोगों के नाम बताओ। तो प्रमुख संक्रामक रोग आपके कौन कौन से हैं? हैजा, टीबी, खसरा, टाइफाइड, डिप्थीरिया, पेचिस, सूजाक, पीलिया, प्लेग, चेचक, कुकुर खांसी और साथ में आपका क्या भैया कुकर खांसी और उसका में टिटनेस आदि आता है। तो यहाँ से आपने कितने क्वेश्चन करनी है? लगभग साठ क्वेश्चंस कर लिए हैं आपने हमारे साथ में, ठीक है। लगभग इसमें आपके 98 क्वेश्चन है, 38 क्वेश्चंस बचे हुए हैं। कितने बचे हैं? 38 क्वेश्चंस बचे हुए हैं। आइए चलते हैं एक एक की तरफ बढ़ते हैं, है ना। वेट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61, शारीरिक व्यतिक्रम किसके कारण होता है? तो दूषित भोजन, समझिएगा बात को, जो दूषित भोजन होता है, दूषित वातावरण होता है, सूक्ष्म जीवों के प्रकोप से आपका शारीरिक व्यतिक्रम होता है। संक्रामक रोग किसे कहते हैं? जैसे सबसे प्रत्यक्ष उदाहरण आपने कोविड को देखा, कोरोना को देखा कोविड काल में, है ना। तो संक्रामक रोग भैया किसको कहते हैं? संक्रामक रोग ऐसा रोग होता है जो किसी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से पहुंच जाता है, उसे हम संक्रामक रोग कहते हैं। वर्धी प्रजनन किसे कहते हैं? वर्धी प्रजनन जो होता है आपका वो पौधों में पाया जाता है। जब पौधों में वर्धी भाग जैसे जड़, तना और पत्तियों में नए पौधे का जन्म होता है तो इसे हम वर्धी प्रजनन कहते हैं। संचारी रोग किसे कहते हैं? वे सभी रोग जिनके तात्कालिक कारक सूक्ष्म जीव होते हैं तथा ये रोग एक दूसरे मनुष्य तथा छुआछूत के कारण फैलते हैं। इन्हें हम लोग क्या कहते हैं? संचारी रोग कहते हैं। संक्रामक रोग आपके दो प्रकार के होते हैं, तो एक तो होता है आपका संसर्गिक और दूसरा होता है आपका संचारी। ठीक, परमाणु का आवेश क्या होता है? तो परमाणु का आवेश शून्य होता है। परमाणु संख्या क्या होती है? तो वह मूलभूत संख्या जो उस परमाणु के नाभिकों में प्रायः प्रोटॉनों की संख्या को बतलाती है, वे संख्या इलेक्ट्रॉन की संख्या के तुल्य भी होती है। इसे ही हम क्या कहते हैं? प्रोटॉन संख्या कहते हैं। परमाणु का भार किसे कहते हैं? तो अगर हम अंशकालिक उसकी बात करें आजकल के अपेक्षित परमाणु द्रव्यमान की, तो परमाणु भार बराबर तत्वों के प्रत्येक परमाणु का औसत भार बटे क्या हो जाएगा? कार्बन बारह का परमाणु भार, ये हो जाएगा आपका इसका सूत्र। परमाणु द्रव्यमान संख्या क्या है? तो परमाणु का द्रव्यमान बतलाने वाला एकांक जो होता है वो आपका कार्बन बारह परमाणु के एक बटे बारह अर्थात एक दशमलव छह छह शून्य तीन तीन गुणित दस की घात सत्ताईस किलोग्राम के तुल्य है। संयोजकता वैलेंसी किसे कहते हैं? किसी तत्व के परमाणु के बाह्यतम कोश यानी कि बाह्यतम कोश मतलब कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या को हम उस तत्व की क्या कहते हैं? संयोजकता कहते हैं। नेक्स्ट, यौगिक किसे कहते हैं? दो अथवा दो से अधिक तत्व निश्चित अनुपात में संयोग करके एक नया पदार्थ बनाते हैं, इसे हम क्या कहते हैं? यौगिक कहते हैं, कंपाउंड कहते हैं। मिश्र अनिश्चित अनुपात के अंतर्गत क्यों आएगा? क्योंकि आपका भैया ये क्या है? मिश्रण है। प्रतीक किसे कहते हैं? साइन, जैसे हमने आपसे पूछा था ना सिल्वर का साइन क्या होता है, आपने कहा था एजी, हमने कहा था गोल्ड का साइन, आपने कहा मैम एयू, तो ये आपके प्रतीक होते हैं। जैसे कहीं पर एयू लिखा हो तो आप समझ जाओ कि ये गोल्ड है। किसी वस्तु के नाम को कम से कम शब्दों में व्यक्त करना क्या कहलाता है? प्रतीक कहलाता है। पास पड़ोस में होने वाले परिवर्तन कितने प्रकार के होते हैं? तो तीव्र एवं मंद परिवर्तन, अनुकूल एवं प्रतिकूल परिवर्तन, नियमित और अनियमित परिवर्तन हो गया आपका, प्रत्यावर्तित अप्रत्यावर्तित परिवर्तन, भौतिक रासायनिक परिवर्तन, नियंत्रित तथा अनियंत्रित परिवर्तन और कृत्रिम परिवर्तन। भैया ये सारे क्वेश्चन सब आप जो पढ़ने जा रहे हैं ये आपके बीटीसी में पूछे गए क्वेश्चन है, तो बहुत ध्यान से पढ़िएगा। मिट्टी पलट हल किस प्रकार कूड़ काटता है? तो आयताकार में काटता है, वहां सर्पाकार, गोलाकार, लंब लंबवतकार ये सब ना लिख करके चले आना। और ये क्वेश्चन एक नंबर एमसीक्यू में ही पूछ सकता है, तो बहुत अच्छे से याद रखिएगा। मिट्टी पलट हल जो है वो किस प्रकार का कूड़ काटता है? तो आयताकार। ईंधन को परिभाषित करना है, बीटीसी में पुराने टाइम पे पूछा गया क्वेश्चन। ईंधन आपका ज्वलनशील पदार्थ है जिसका उपयोग ऊष्मा प्राप्त करने हेतु किया जाता है और इनकी तीन अवस्थाएं होती है, कौन कौन सी? ठोस, द्रव और गैसीय। प्रकाश संश्लेषण क्रिया को दर्शाने हेतु केवल रासायनिक समीकरण लिखो, जो आपकी केवल रासायनिक समीकरण लिखी है। अब वहां चरित्र नहीं लिख करके आना है आपको कि, कि फोटोसिंथेसिस मतलब प्रकाश संश्लेषण होता है, है ना। और प्रकाश संश्लेषण के बिना अगर नहीं होता तो हम लोग सांस नहीं ले पाते, भोजन को खाना नहीं मिलता, बेचारे भोजन भूखे रहते हैं, कैसे जीवन अपना जी पाते हैं। आपको पता होगा कि अगर हम लोग भूखे रहते तो एक दिन भी नहीं रह पाते हैं, और कैसे मम्मी लोग व्रत रहती हैं, भूखी रहती हैं। खैर ये तो एक अलग की बात हो गई, लेकिन फिर भी जो भोजन नहीं मिलेगा तो पेड़ कैसे जिंदा। ये चरित्र ना लिखने लगना वहाँ। यहाँ पर प्रश्न पूछा है केवल रासायनिक समीकरण लिखना है, तो केवल रासायनिक समीकरण आप कैसे लिखोगे? Six C O two plus twelve S two O gives that C six H twelve O six, six H two O और सिक्स ओ टू। यहाँ पर इन सबका नाम भी लिख लेना है कि भैया ये क्या है कार्बन डाइऑक्साइड, ये क्या है जल, ये क्या है ग्लूकोज, ये क्या है जल, इनका नाम भी मेंशन कर दीजिएगा। जांग की अस्थि का नाम लिखो बीटीसी, ये सब प्रीवियस ईयर देख लो भैया, सब प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है। तो जांग की अस्थि का नाम फीमर होता है। जब आप इस समीकरण को कंप्लीट करोगे तो क्या हो जाएगा, two N A two O हो जाएगा, जो वहां पर ब्लैंक स्पेस था। किसी परमाणु को दर्शाने के लिए परमाणु संख्या, द्रव्यमान संख्या, ये एक नहीं कम से कम तीन बार पूछा हुआ प्रश्न क्वेश्चन है। तो ये कैसे लिखते हो भैया, जीरो एक्स एम ऐसे करके लिख देते हो ना, तो उसको हम कैसे लिखेंगे, एम क्या है आपका परमाणु द्रव्यमान है, ओ क्या है आपका परमाणु संख्या, एक्स क्या है आपका तत्व। सोडियम हाइड्रोक्साइड तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया करनी है। तो आपको साफ साफ पता है कि भैया एक ये आपका बेस है क्योंकि यहाँ पर OH लगा है, ये आपका एसिड है क्योंकि यहाँ पर एच लगा है। तो जब एसिड और बेस मिल जाते हैं तो हमको ऑप्शन में क्या मिल जाता है, एक साल्ट मिल जाता है, एक लवण मिल जाता है और जल मिल जाता है। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कि when an acid combines with an base, जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ क्या करता है, रिएक्शन करता है, तो हमको सोडियम क्लोराइड तथा जल मिलता है। तीव्र परिवर्तन क्या होता है, तीव्र परिवर्तन क्या होता है भैया, तो तीव्र गति से होने वाले परिवर्तन को हम तीव्र परिवर्तन कहते हैं। जैसे आपका माचिस का जलना है ना, माचिस की तीली का जलना, रसोई गैस का जलना, गुब्बारे का फूलना तथा फटना। वाष्पन किसे कहते हैं, तो जब पृथ्वी के से जल गर्म होकर वाष्प के रूप में ऊपर की ओर, तो ये क्रिया आपकी क्या कहलाती है, वाष्पन कहलाती है। चाल किसे कहते हैं, क्वेश्चन में पूछा गया चाल किसे कहते हैं, स्पीड इज इक्वल टू, हमने आपको बता रखा है speed is equal to distance upon time. चाल बराबर क्या होता है भैया, दूरी बटे समय, किलोमीटर प्रति घंटा में नापते हैं या फिर इसको हम लोग मीटर पर सेकंड में भी मापते हैं। नेक्स्ट क्या डेफिनेशन दी गई कि किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में चली गई दूरी को हम क्या कहते हैं, चाल कहते हैं। इसका मात्रक क्या होता है, मीटर प्रति सेकंड होता है। फसल चक्रण क्या है या फसल चक्र क्या है, तो फसल चक्रण समझा चुके हैं हम, 2016 में पूछा गया प्रश्न कि किसी खेत में एक निश्चित समय में एक फसल के पश्चात दूसरी फसल लाने की क्रिया को, जिससे भूमि की उर्वरा शक्ति नष्ट न होने पाए, फसल चक्रण कहते हैं। भूमि के किसी निश्चित भाग पर नियत समय में फसलों का इस प्रकार इस या इस क्रम से बोया जाना कि भूमि की उर्वरा शक्ति भी कभी ना कम होने पाए और उपज भी अच्छी मिले, इस प्रकार की अदला बदली को हम क्या कहते हैं, फसल चक्रण कहते हैं।
है। क्वेश्चन नंबर 86 देख सकते हैं भैया, बीटीसी 2016, 2016, 2016 द्वितीय में पूछे गए क्वेश्चन है। तृतीय प्रकार के उत्तोलक के कोई दो उदाहरण, तो चिमटा और चाकू हो गया। सिरके का रासायनिक नाम C S three C O H हो गया, एसिटिक एसिड। याद रखिएगा सी एच बड़ा बनेगा तो थ्री छोटा बनेगा ना, सी ओ एच आपका कैपिटल बनेगा। मेस्टन हल का मुख्य कार्य लिखिए, तो मेस्टन हल ये ऊपर की मिट्टी को नीचे तथा नीचे की मिट्टी को ऊपर करता है। नवीकरणीय अनवीकरणीय ऊर्जा का अंतर क्या है? नवीकरणीय संपदा वो है जो भविष्य में समाप्त नहीं होगी, जबकि अनवीकरणीय ऊर्जा की वो संपदा है जो भविष्य में समाप्त हो जाएगी। वसा में घुलनशील दो विटामिन के नाम लिखो, तो ए डी ई के ये सब क्या है भैया आपके फैट सॉल्यूबल विटामिन है, यानी कि ए डी ई के क्या है भैया आपके वसा में घुलनशील विटामिन है। ये आपका बीटीसी 2016 में फिर से देखिए, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा रहे हैं हम आपको, कितने इंपॉर्टेंट है आप समझ सकते हैं, चाहे जितने इंपॉर्टेंट नहीं लग रहे हैं लग रहे हैं, फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिए। अगर अभी तक आपने शेयर नहीं किया तो कर दीजिएगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो, तो क्या करना है आपको सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। Telegram channel M A N I S H A C A D M Y से जुड़ जाना है। और आप लोगों को बहुत जल्द बहुत कुछ अकेडमी ऐप पे मिलने वाला है, तो Manish Academy ऐप इंस्टॉल कर लीजिएगा आप सभी लोग, ठीक है। अब देखो भैया टीकाकरण की परिभाषा, उपयुक्त समय पर रोगजनक की कुछ मात्रा शरीर में पहुंचने से एक विशेष प्रकार के रोग के विरुद्ध प्रतिरोध क्षमता का विकास हो जाता है और इस विधि से रोगों का उपचार टीकाकरण कहलाता है। बच्चों को बीसीजी का टीका प्रथम बार जन्म से नौ माह के अंदर तथा दूसरी बार पाँच वर्ष बाद लगवाना चाहिए। सरल मशीन क्या होती है, ये भी बीटीसी में पूछा गया क्वेश्चन आपका। सरल मशीन पांच प्रकार की होती है, उत्तोलक, पेच, झुका तल, घिरनी पहिया और धुरी। सौरमंडल सूर्य से सबसे नजदीक स्थित ग्रह का नाम बताओ, तो बुध ग्रह। मानव की खोपड़ी में उपस्थित हड्डियों की कुल संख्या कितनी है, तो 29 होती है, ठीक है। कीटों के कीटों में वर्ज्य पदार्थ का निष्कासन या उत्सर्जन द्वारा होता है, तो उसको हम क्या कहते हैं भैया, मैलपीगियन। निसर्ग नलिकाएं ही मुख्य उत्सर्जन इंद्रियां होती हैं। ये आप देख रहे हो बीटीसी में पूछे हुए क्वेश्चन है सारे, देख लो कितना इंपॉर्टेंट है। किसी एक अम्ल एक क्षार का रासायनिक सूत्र लिखो, तो अम्ल की बात करोगे तो आपका H N O three, H two S O four, H C L हो जाएगा। क्षार की बात करोगे तो N A O H, K O H, N H four O H, M G O H का होल ट्वाइस। उसका F E two O three लोहे की संयोजकता कितनी होगी, वैकेंसी कितनी, वैलेंसी कितनी होगी इसकी, तो प्लस का थ्री होगी। ऊर्जा के संचरण की किस विधि द्वारा जल गर्म होता है, तो आपका करेक्ट हो जाएगा संवहन, यानी कि पानी जो है या कंडक्शन, ठीक है। तो यहाँ से आप अल्टीमेटली अट्ठानबे क्वेश्चन कर चुके हो। दो क्वेश्चन आप मेरी तरफ से बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। आज के सबसे आपको कमेंट करना है कि पृथ्वी की जुड़वा बहन किस ग्रह को कहते हैं, पृथ्वी की जुड़वा या पृथ्वी का जुड़वा किस ग्रह को कहते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन ये हो गया। और दूसरा क्वेश्चन आपको बताना है कि द्वितीय श्रेणी का जो उत्तोलक होता है उसके मध्य में क्या रहता है, द्वितीय श्रेणी का जो उत्तोलक होता है उसके मध्य में क्या रहता है। पहला क्वेश्चन यानी कि पूरे अब यहाँ से आपके सौ क्वेश्चन हो जाएंगे। निन्यानवेवा क्वेश्चन है आपका कि पृथ्वी की जुड़वा किसको कहा जाता है, पृथ्वी का जुड़वा किस उपग्रह को कहा जाता है, और उसके बाद में द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक में मध्य में क्या होता है, ये आपको लिखना है। आयास होता है, आलम्ब होता है कि भार होता है द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक में। तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। यदि आपको डीएलएड से संबंधित किसी प्रकार की कोई दिक्कत आती है तो आप हमसे चौरानबे ग्यारह छियानबे इक्यानबे बीस पे संपर्क कर सकते हैं। हमारा आप इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। उसके बाद में टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएगा, जहां पर आपको क्लासेस की पीडीएफ प्रोवाइड कराई जाती है। M N I S H A C A D M Y के नाम से हमारा एप्लीकेशन, उसे भी इंस्टॉल कर लीजिए और हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। अगर अभी तक आपने सेशन को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, because your comments and like is just like a motivation for me. अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको पहुंच पाए और आप टाइमली क्लास से ज्वाइन कर पाए। ये थी एक छोटी सी जानकारी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, love you all, love you my dear class.